सुप्रीम कोर्ट से B.Ed अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर करने के बावजूद एनसीटी की कोई भी नई गाइडलाइन या कोई भी दिशा निर्देश नहीं आया। इसके बावजूद भी B.Ed छात्रों को एक एक करके राज्य के अनुसार झटका लगता हुआ दिख रहा है। चयनित अचयनित दोनों तरह के शिक्षक जो B.Ed किए हुए हैं वो प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर हो रहे हैं। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए b.Ed vs btc मामले पर हर एक अपडेट पाने के लिए। सबसे पहली जो अपडेट आई वो आई झारखंड हाई कोर्ट से। सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के मामले में जो फैसला है वो कल सुरक्षित किया गया। यहां पर झारखंड सरकार ने कहा कि वर्तमान नियुक्ति में हम इन्हें शामिल नहीं कर सकते क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है, जबकि प्रार्थियों का कहना है कि सीटेट पास अभ्यर्थियों को आपको शामिल करना पड़ेगा। और इसी मामले पर चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्रा व चीफ जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में सीटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल किए जाने को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। बहस पूरी होने के बाद अदालत ने अपना फैसला फाइनली सुरक्षित रख लिया है। सुनवाई के दौरान सरकार के जवाब दाखिल में कहा गया कि वर्तमान विज्ञापन के जरिए शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही जेटेट की परीक्षा ली जाएगी, उससे पहले हम ये परीक्षा नहीं ले सकते और सीटेट को इसमें मौका नहीं दे सकते हैं। ठीक है, क्योंकि इसको लेकर नियमावली में संशोधन अभी किया जा रहा है, ये सभी चीज़ें रहीं। ठीक है, पूरा मामला आप समझ चुके हैं और इसी कारण से इस पर मामला रिजर्व हुआ। लेकिन दूसरा मामला देखिए, ये है छत्तीसगढ़ से। यहां पर फैसले पर सुनवाई हो रही है, एक महीने बाद की तारीख मिली है। प्राइमरी में B.Ed वालों की भर्ती को चुनौती दी गई और शिक्षक भर्ती हाईकोर्ट ने B.Ed वालों की काउंसलिंग चयन सूची पर रोक लगा दी। जो डीएलएड के अभ्यर्थी हैं वो आगे की प्रक्रिया में शामिल हो चुके हैं। इसी महीने के लास्ट में उनकी काउंसलिंग भी होगी और काउंसलिंग के बाद उन्हें नियुक्ति पत्र भी दे दिया जाएगा। फाइनली झारखंड छत्तीसगढ़ सरकार ने उनकी कट ऑफ भी जारी कर दी है और काउंसलिंग की डेट भी जारी कर दी है। शायद 30 या 31 अगस्त को उनकी काउंसलिंग भी कराई जाएगी और उसके बाद उन्हें नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। तो लगातार यहाँ पर रुझान आने शुरू हुए हैं। अब ये दूसरा राज्य रहा जहां पर रोक लगी है। तो बहुत सारे लोगों का ये भी कहना रहेगा कि केवल अभी रोक लगी है, आगे सुनवाई होगी फिर वहां से जीत मिलेगी, तो ऐसा नहीं होता है। देखिए, रोक लगी है तो हाई कोर्ट ने कुछ सोच समझ के रोक लगाई है और वो प्रक्रिया लगभग अब आगे बढ़ चुकी है। तो ऐसी स्थिति में B.Ed को कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है, ये चीज़ आपको समझनी चाहिए।
और इस पर एनसीटी अपना रुख स्पष्ट नहीं कर रही है, केंद्र सरकार अपना रुख स्पष्ट नहीं कर रही है, B.Ed के अभ्यर्थी रिव्यू पिटीशन दाखिल नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में नुकसान केवल B.Ed का अभ्यर्थियों का होता जा रहा है और यह चयनित अचयनित सबके लिए बड़े नुकसानदायक आने वाले समय में होगा। जैसे जैसे समय बीतेगा सरकारें आदेश करना शुरू कर देंगी और मामला पुराना होने के कारण कोई भी आवाज़ किसी तरह की नहीं उठा पाएगा। आप क्या सोचते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।